हेलो फ्रेंड्स जैहिं जै भारत आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल MK Science Classes पर तो मेरे दोस्तों आज का फिर से दवारा से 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 रहेगा और बड़े मजेदार important question रहेंगे एक बार एक्जाम से पहले जरूर देखें भाई इनको time waste ना करते हुए जो मेरा भाई चैनल से नया जुड़ा है चैनल को subscribe करे वीडियो को like और भी जो वच्छा है जहान रहाँ देखिए घणत्व को व्लूम क्या होता है दोस्तो मास अपन में volume हिंदी में इसको मोलेंगे द्रिवमान और बटे में बटे में क्या बोलेंगे? आयतन राखिये ज़ि मैं बात करूँ द्रुआमान की द्रमान के SI unit क्या होती है? द्रमान के SI unit होती है बटा? किलोग्राम और आपका आयतन जो होता है इसको हम बोलते हैं मीटर का क्यूब तो देख लिजे वाइसे इस मंसर क्या होगा तो घनत्व के ऐसा इनिट क्या होगी तो किलोग्राम मीटर का क्यूब होगा या फिर क्या होगा न्यूटन होगा या पासकल होगा जल्दी से आंसर करके बताइए फटाक से क क्या होगा अंसवर देखिए जन्दी से बताइए दोस्तों क्या होगा अंसवर बच्चों इस का अंसवर क्या होगा किलोग्राम पर मीटर का क्यूब देख लीजे यहां पर लिखा हुआ है ठीक है जी दोस्तों चलिए अगला क्वेशन देखिए अगला क्वेशन है आपका इ जल्दी से चलिए अगला क्वेशन देखिए अगला क्वेशन है आपका मूल मात्रकों की संख्या कितनी होती है जो आपकी मूल मात्रकों को दोस्तों बोलते हैं पंड़ बताईए कंवेशन दोस्तों देखिए एक होती है लंबाई क्वेशन दोस्तों इसको जोते हैं एक होता है समय ठीक है जी जिसको time बोलते हैं एक होती है दर्वमान जिसको mass बोलते हैं एक होता है तापमान दोस्तो क्या होता है तापमान ठीक है जी जिसको temperature बोलेंगे एक होती है विद्धुद्धारा ठीक है जी इसको हम बोलते है electric current मेरे भाईयो ठीक है जी एक होता है एक देख लीजिए एक दो तीन चार पांच है और साथ देख लीजिए दोस्तों ठीक है जी क्रिविजन लेते रही है भाई बहुत फास्ट से जल्दी से टाइम वेस्ट ना करते हुए चलते हैं तो मूल मात्रा की संख्या कितने होते हैं टोटल साथ होती है किसी दूसरी उनिट्स नहीं करेंगी इसका मतला हम कह सकते हैं फंडामेन्टल पर इस इन पर करती है पर काKay होती है जो क्या होती है जल्दी से बताइए इसका अंसर क्या होगा यह सम्थल कोन सम्थल कोन क्या होता है पिलेन एंगल जो होता है उसकी साइङ रेडियन जो होता है यह आपकी supplementary units होती है कैसी होती है supplementary कैसी supplementary को बोलते है संपूरक संपूरक रासिया ठीक है जी संपूरक रासिया supplementary units होती है कौन सा जिसकी unit होती है एक radian होती है और यह क्या होती है steradian परंतु समतल कौन की क्या होती है दोस्तो radian एंपियर किसकी है एंपियर दोस्तों किसकी है विद्योध धारा की है सर जी किसकी है विद्योध धारा की और किलोग्राम जो है यह किलोग्राम किसकी होती है मास की दोस्तों मास को धिर्वमान बोलेंगे और स्टेरेडियन मैं बता है यह ठीक है जी चलिए अगला कॉशन दूद की सुद्धता मापने वाला यंत्र ऐसा कौन सा इंस्टूमेंट है जो वाइसा दूद की सुद्धता को कुर्टी को मापने का काम करेगा कौन सा बैरोमीटर होगा option A option second लेक्टोमीटर option third hydrometer होगा और fourth होगा क्या चीज अमीटर जल्दी से बता दिए मेरे दोस्तों जल्दी से फटाक से अंसर दीजे ठीक है जी तो धान रखना दूद की सुद्धता को जो मापता है वह होता है दोस्तों लेक्टोमीटर कौन सा होता है लेक्टोमीटर याद करने दोस्तों कौन सा होता है लेक्टिग एसड़ ठीक हजी लेक्टिक अमल होोता है इसे याद रख लो लेक्टोमीटर गी करता है वह हुप हुप कों सा आपका यह करेग तो सब्सक्राइब खाल देखिए खता है अगला कोशन देखिए पॉधे की विड़िदी दर इंतर कौनसा है पोदे की जो विरजी को मापता है वो कौनसा जंतर होता है भाई वीडियो अच्छी लगतर ही है चैनल को सब्सक्राइक रहे है चैनल को विडियो एक और शेयर करते रहे है और आपने दोस्तों के बाद भाद में passer करते रहें। थीका जी देखिए तो फोदे की विड़िधी धरम आपने वाले इंत कौन सा होता है Speedometer होगा, Altimeter होगा, Oxenometer होगा, या फिर सिस्मोग्राफ होगा जल्दी से अंसर बता दिजिए इसका अंसर क्या होगा ठीक है जल्दी से बताजिए विर दोस्तों क्या अंसर होगा स्पीडोमीटर, अल्टीमीटर, ऑक्जिनोमीटर या फिर सिस्मोग्राफ, देखिए दोस्तों इसका अंसर जो होगा, वो होगा ऑक्जिनोमीटर, ये क्या करता है, पेड की विर्धी धर मापने का काम करता है, पेड कितना बढ़ रहा है, कितना नहीं बढ़ रहा है, यह गाडियां जो होती है गाडियों के अंतर उसकी speed को मापता है गाड़ी की speed ठीक है जी गाड़ी की speed को मापने का जो काम करता है दोस्तों यह कौन सा होता है speedometer, altimeter हो गया और oxygenometer क्या करता है आपका यह answer है पोड़े की विड़िदीचा अच्छा जल्दी से बता दीजिए पो वार्षिक वल्ले क्या बोलते हैं वार्षिक वल्ले बोलते हैं ठीक है जी दोस्तों धान रखें जितने रिंग होंगे उतने उस पेड़ की क्या होती है उमर होती है तो एक दो तीन चार तो मान चलिए पेड़ को काटते हैं तो यह चार साल का पेड़ है ठीक है जितने रिंग क्या कहा जाता है boiling point कहा जाता है मेरे भाई यो जल्दी से comment करके बता दीजे boiling point क्या होता है किसका पारे का तो बताइए भाई क्या होगा इसका 357 degree Celsius 310 degree Celsius 98.6 degree Fahrenheit या फिर minus 49 degree Celsius जल्दी से सब्सक्राइए इसका अंसर क्या होगा तो पारे का क्थना जो होता है वो कितना होता है 357 डिगरी सेल्चिस इसका मतलब हो 357 डिगरी सेल्चिस पर पारा होगा वह उभलने लगता है दोस्तों ठीक हम यह कह सकते हैं देखिए यहां पर कुछ और चीज भी लिखी हुई है 98.6 डिगरी फैरनाइट है यह human body का temperature है ठीक है जी human body temperature human body temperature इसका मतलब आपके स्वस्त शरीका आपके body का temperature होता है आपका पारा होता है ना पारा यह जम जाता है क्या कर जाता है इसका मतलब यह क्या हो जाता है आपका फ्रीज हो जाता है मैं फिर बता रहा हूं 310 Kelvin होगा बरावर 98.6 degree Fahrenheit होगा और आप से कहने लगे 37 degree Celsius यह human body का temperature होता है 310 Kelvin क्या दो अगला question देखिए अगला question है नमर 9 है सबसे छोटा परमानु की सत्व का है सबसे छोटा एटम परमानु को बोलेंगे एटम ठीका जी और तत्व को बोलेंगे element तो बताइए इस में से ऐसा सबसे छोटा कूंसा element है जिसका सबसे छोटा क्या है परमान हुआ है सबसे छोटा एटम है तो भाई सब nitrogen होगा hydrogen होगा helium होगा potassium जल्दी से comment करके बताइए बहुत अच्छी वाद है भाई very good बहुत सांदार सांदार जी तो nitrogen hydrogen helium potassium तो दोस्तों इस का अंसर जोगा वो क्या होगा helium तो helium क्या होता है helium में कैसा तत्व है हम कह सकते हैं यह इनर्ट गैस है इसका जो एटम होता है जो परमान होता हो सबसे छोटा होता है और दूसरी बात यह सबसे हलकी गैस भी है क्या है हलकी गैस भी है lightweight वाली बी गैस जो होती है यहीं पाई जाती है दोस्तों चलिए अगला question देखिए अगला question है question number 10 कि एक electron पर कितना आवेश होता है आवेश को बोलते हैं भाहिया चार्ज यदि मैं बात करूँ एक एलेक्ट्रोन पर एक एलेक्ट्रोन की बात कर रहे हैं तो एक एलेक्ट्रोन पर कितना चार्ज होगा जल्दी से बताइए पहरा उप्षन है 1.6 मल्टिपलावा दस की पावर मैनस 90 धानख न और यह क्या है माईनज 1.6 मॉल्टिप्लाइवार आ, 10 की पावर माईनज 19 कुलाम है और 9.1 10 की पावर 19 कुलाम है या इन मेंसे कोई नहीं, जल्दी से क्मेंट करके बताईआए इसका आंसर क्या होगा, सबी को पता होगा बाई साब जल्दी से बताईए क्या होगा तो इसका होगा दोस्तों देखो यहां पर सैंसा लग़ रहा है परन्तु मैनस का फरक है तो इलेक्टरों पर जो चार्ज होता है तो मैनस होता है तो मैनस 1.6 और आप से पूछने लगे इसके होते हैं जी जैम्स चैडविक कौने जी जैम्स चैडविक टेंशन ना लेना बाई सारा पूरा स्लेबस हम आपको विदाउट कोस्ट ऐसे करवाने बाले हैं और सांदार तरीके से करवाएंगे बाई साथ दोस्तों देखिए तो धान रखना बाएंट्र के खोजगरता में आपके लेखे हुए है र के में बात करो इलेक्टरन पर मानिस में होगा प्रोटन पर प्रट्रों में हो जाता है दसऑ नहीं होता है ठीक है जी दोस्तो धान रखना चलिए अगला क्षें देखिए बड़ा सांदार मक्ही व्यद्धानिक नाम बताना है वहाई सामक्षी का जो आपका scientific नेम बताना है मक्षी का तो मसका domestica होगा राना टिगरीना होगा मैगी पेरा इंडीका होगा या फिर कैनिस फैमलियर होगा जल्दी से कमेंट करके बताईए मेरे भाईयो क्या answer होगा घार option दिए हुए आपके सामने जल्दी से होता है गरेलू चीजे और गर लू आपकी मक्यां मेंडक होता है मेंडक है जाँ करने का तरीका सुनिए राना टग्रियन मेंडक जो होता है राना ट्रिटर कर रहा है क्या कर रहा है राना खामा खां और ट्रिटर मतलब टेगराना ठीका जी तो राना टेगरीना आगे देखी आगे होता है मैगनी फेरा इंडिका ये होता है दोस्तों आम का किसका होता है आम का ठीका जी भाई देखिए जिसको ये कोशन आते हैं उसके लिए प्रैक्टिस हो जाएगी और जिसको नहीं आते हैं उसको यह question याद हो जाएंगे देखिए दोस्तो मैगनी फेरा ऐसे याद कने का तरीका है मैगनी या अपने मैगी खाके फेरे ले लिए इंडिका गाड़ी के अंदर ठीक है जी तो नाम है मैगी नाम के कोई लड़की है उस चलिए मखी का व्यगनी के नाम क्या है मसकाड़ोमेश्टिका अगला question देखिए बड़ा सांदार question number 12 है जन्तु जगत की सबसे छोटी कोशिका का नाम बताईए जन्तु जगत की सबसे छोटी कोशिका का नाम बताईए दोस्तो माइक्रो प्लाज्मा ग्लेस अप्किमा क्या होती है माइक्रो प्लाज्मा ग्लेस अप्किमा मेरे दोस्तो ये एक जीवान है क्या है जी एक जीवान है एक बैक्टीरिया है ठीक है जी इस सबसे छोटा है और दूसरी भासा में इसको बताई क्या कहतेते हैं पी पी मुरकांडा ये सबसे बड़ी सबसे बड़ी को सीका है असथा धान रखना सबसे लाड़ate घी tutti जो रोटी है इसका हम कह सकते है यूनी स्थैलिऌस जोग एक को़स्पय है वह आपना सबसे बड़ा होता बैए देहां रखना बताया जाता लगभ्ग यिसमें डेड़ kg के आसपास कितना इसमें बताया जाता है 1.5 kg, 1.5 kg के आसपास वजन होता है Amoeba तो क्या है भई Amoeba क्या होगा एक कोशिक हम कह सकते हैं और neurons जो होती है न नीरोंस यह सबसे यह सबसे लंबी लंबी कोशिका है क्या है जी सबसे लंबी, it is a longest cell देखिए, neuron, it is a longest cell और सुतरमुर्ग का अंडा it is a biggest cell और mycoplasma, it is a smallest cell ठीक है जी, धान रखें फोड़ा सा डेफ्रेंसेस में यह बड़ी है, यह आकार में है और यह सबसे लंबी है तो लेंथ में है ठीक है चलिए, अगला कॉशन देखिए question number 13, maltej enzyme maltoge को किसमे बदल देता है बताइए, maltej enzyme maltej enzyme maltoge को किसमे बदल देता है तो जल्दी से बताइए, को maltoge जो होता ने, carbo hydrator भाई carbo hydrator मेरे दोस्तो ठीक है जी, यह carbo hydrator होता है यह enzyme है बाईसा, बोजन का digestion करने में help कर रहा है तो धान रखना, जो maltej या maltoge जो होगा और इसको convert जो कर रहा है वो कौन कर रहा है, maltej ठीक है जी, और maltej maltoge को यह convert कर देगा दोस्तो, glucose में इसमें convert कर देगा, glucose में आप तो आपको याद भी होगा, भाई, बार-बार में लिखवा है गुलुकोज का formula क्या होता है, तो answer देख लीजिए amino नहीं होगा, factors नहीं होगा गुलुकोज तो answer क्या हो जाता है glucose answer हो जाता है, ठीक है जी तो धान रखना आप से कहने लगा, amino जो होते हैं इसको आमीनो एसिड, क्या बोलते हैं amino, क्या वोलेंगे दोस्तो amino acid, ठीक है क्या वोलेंगे amino acid और amino acid जो होता है इसके 20 संख्या होती है और ये किसकी छोटी काई है, ये protein की सबसे छोटी काई है protein की सबसे छोटी unit सबसे छोटी काई होती है दोस्तो ठीक है जी, धान रखें भई, चलिए इसका answer क्या होगा, तो maltase, enzyme, maltose को किसम बदल देगा, glucose में बदल देगा glucose को पचाने ही जरूत नहीं है simplest form होती है, इसका हम कह सकते हैं ये प्रकार से कौन सा sacred हो गया ये आपका हो गया monosacred, कैसा हो गया, monosacred चलिए, अगला question देखिए मेरे दोस्तो question number 14 है, vitamin B5 का रशानिक नाम क्या होता है, vitamin B5 ये बाई साब, vitamin की कुछ series होती है मेरे दोस्तों, जैसे मैं आपके सामने लग रहा हूँ B1, B2, B3 B5, B6 B7, ठीक है जी B9, 11 और इसको मोलेंगे B12, ये ही होती है बाई साब आप कहने लगा सार जी, बीच वाली नहीं है तो बीच वाली वाई साइंटेशन ने लिखी नहीं होगी ठीक है, तो 4 वाली नहीं है, इसमें 8 वाली नहीं है तो दहान रखना, B5 का इस वाली का नाम बताना है ठीक है, जी, तो इसका होगा पेंटाथॉनिक एसड होगा, नियासीन होगा, पायरेड ओक्षिन होगा या फॉलिक एसड होगा, जल्दी से बताइए, कमेंट करके बहुत अच्छा, वेरी गूड, सांदार, ठीक है, जवड़ जस्त देखिए, तो क्या होगा, वेटामिन B5 तो क्या होगा, पेंटाथॉनिक एसड, क्या होगा, पेंटाथॉनिक एसड इसका अंसर होगा, देखिए, B1 का होता है, थाइमिन, क्या होता है, दोस्तों, थाइमिन, दूसरा का क्या होता है, राइबो फ्लेविन ठीक है इसका नाम होता है तू का राइबो फ्लेविन तीसरी का होता है नियासीन पांच भी का पेंटा थाउने का अचिड पेंटा थाउने का हमलग आज सब लिख लीजे आपको लग रहा होगा आसान है परंतु भूल जाओगे आप हटी का होता है फाइरा डॉक्सिन क्या होता है दोस्तो फाइरा डॉक्सिन ठीक है जी साथ भी का होता है बायो टिन पायो टिन और दोस्तो एलेवन का होता है एलेवन का होता है एलेवन का होता है फॉलिक एसिड फॉलिक अमल ठीक है जी मिर भाईयो और ट्वैल का होता है साइ साम नहीं लिखे हुए सारे दोस्तों आप आगे एक्स्प्रेंट करने के जुरूत नहीं है मैंने यहां सारे लिख दिये एक पर स्प्रिंसॉट ले लिजिए आप कर लोगे ठीक है दोस्तों वीडियो अच्छी लेग रही है चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक क बश्प्राइब क्या होगा सौल मोनेला टाईफी होगा होता है है क्योगा मााइक्रो बेक्तिर्यो टiU-बब्रीखलर्कुनास है यह में निमोनिया का है निमोनिया का का नाम है ठीप्लो कोकस निमोनी और Micon बैक्टरिम के लिए ध्यां रखना ठीक है चलिये अगला कॉशन देखिए अगला कॉशन है इंजेक्शन तो मैं नहीं कह सकता है तो बच्चों के लिंग निर्धारन के लिए निम्लिकत में से कौन उत्तरदाई होता है लड़का हो या लड़की पैदा होती है तो उसके लिए कौन में पैदा होगा दोस्तो इसका जो आंसर होगा वो क्या होगा पिता इसका मतलब में जो होता है पुरुस जो होता है ये रेस्पोंसिबल रहेंडर के लिए male हो या female पैदा होगी क्या को पता है कि male का जो होता है जो आपका chromosome होता है वो क्या होता है वो XY है और female का क्या होता है XX क्या होता है दोस्तो XX इसका X मिला है इसका X मिला तो ध्यान रखना भाई से इसका X इसका X तो क्या पैदा हुआ लड़की ठीक है जी पर ध्यान रखना इसका Y इसका X तो X और Y मिलने से क्या पैदा होता है लड़का तो who is responsible for इसके लिए gender तो कौन होता है बाई साथ आपका mail होता है चलिए ताला question देखिए सांदार question किसके अनूसार electronic विन्यास में कक्षाओं को उनकी उर्जा के बढ़ते करम में भरा जाता है वाई सब आपकी cell होती है धान रखना ठीक है जी कक्षाओं होती है ऐसे करके cell होती है k l m n एक cell होती है कुछ sub cell होती है कुछ orbitals होते है आपने सुना होगा s p d f ठीक है जी इतना समय नहीं है कि मैं आपको पूरा explain करूं कि दो आट अठारे बत्तिस करके होता है चलिए तो यह बाई सब किस ने दिया था एलेक्टर निक विन्यास की कक्षाओं में उनके उर्जा के बढ़ते करम को भरा जाता है ऐसे करके चलते हैं तो बढ़ता है एनरजी तो धान रखना यह किस ने दिया था आप वाउ सद्ध होती है ऐसे करके बना अच्छ इब सुना भान एच टू एच टू पी थ्री ऐस ट्रीवी एच तो यह बाहूर अधा इसको क्या बोलते हैं बांत होड़ी बोलते हैं चलिए आख़ोचन देखिए बारे में बताय सक्वांतम सद्धान्थ बारे में किस ने बताया और जल्दी चलिए अगला कश्चन देखिए माइक्रोफ़ोन किस उर्जा को इसको इस उर्जा में बदलता है जल्दी से बताइए माइक्रोफोन आपने सुनाओं बहुत से बच्चे बहुत बच्चों की confusion भी होती है और आज ये question आपको याद मोगा आपने देखा होगा कभी ऐसे करके mic में हम बोलते नहीं है mic होता है हाथ में और हम hello करते हैं जो hello करते हैं ये जो हाथ में होता है वह ही क्या होता है microphone होता है जहां रखिए अब ये करेगा क्या ये भाई सब आप क्या दे रहे हो sound है ना sound जा रही हो उसके अंदर और ये convert होने के बाद किसम जाएगी electric current के अंदर ठीक है तो देग लीज़ वाई ससमें क्या होगा sound energy को विद्धूत भेनी उर्जा को प्रिकाशिय उर्जा में जल्दी से बताईए sound energy to light energy, sound energy to electrical energy, mechanical energy to chemical energy to electrical energy जल्दी से बतादीजे क्या होगा तो देखिए वाई साब इसका जो आंसर होगा वो कौन सा होगा दोस्तों ये sound energy को किस में convert करता है electrical energy में इसका हम कह सकते है विद्धूत उर्जा को विद्धूत उर्जा में convert करने का काम करेगा धर्याइनी उर्जा को विद्धूत आप बोल रहे हो द्धूत जा रही है ये energy है आपको पता हुगा energy जो थी है energy cannot be भी मेक और जाको ना तो बनाया जासकता है ना इंव किया जासकता है इसको एक फॉर्म से दूसरे प्रांसफर किया जासकता ये पता होगा आपको धान रखना एनर्जी जो थी आपने साउंड वाले अधिक आपको लाव्ड स्पीटर कंसर क्या होगा यह वाला होगा ठीक है आप मुझे 2-4 चीज बता दिए एक होता है यह कुछ अनेरजी में करता है कि आप बता दिए बाईसा मुवथती यह मुवथती कि इनर्जी में सारे अप सब्सक्राइब गरण करते हैं आपका हर्मोनियम जो होता है यह किस्ट सब्सक्राइब करके बता दोस्तों इसको मूलते हैं सब्सक्राइब को अबजक्त ना और आप चाहते को वापस प्रिटीव बनाए तो वाइस सब्सक्राइब को रफ्तार चाहिए और जो रफ्तार है सब्सक्राइब को रफ्तार से आपको प्रिटीव से कोई अबजक्त उबर खेकना होगा और वह वापस प्रिटीव पर नहीं आएगा इसका मतलब जो रॉकेट जाता है ना रॉकेट जो आपके अभी कौन गया था चंदर्यान थी जो गया था वो किस सद्धानत पर काम करता है किस पर गया होगा उसको स्पीड किजनी चाहिए होगी ज्यारे पर दो किलोमीटर पर सेकंड रफ्ता चाहिए होगी फुर आगे जाने के बाद जब ग्रेवटी होती है जिसको हम बोलते कक्षिय वेग ठीक है उसकी बेर अलग वैल्यू होती है तो धान राकिए तो क्या जल्दी से बताईए इसका अंसर होगा गया होगा ये बोल्ट नियूम्ह और तो वाइसकी पूरा वैल्यो होती है वाई साप हम निकाली भी सकते हैं इतना समय नहीं है क्योंकि आपको पता होगा बेखिए दोस्तों रूट तू मुल्टिप्लाइबाई ये जी जो है ना ये पिर्थिवी की क्या है ग्रेवती है 9.8 मीटर पर सेकंड स्केर मल्टिप्लाइबाई रेडियस जो होता है न पर्थिवी का वो 6400 6400 किलोमीटर होता है आप इसको निकाल के देख लिए बाई साब आंसर आ जाएगा आपका कितना आएगा देख लिए बाई साब आप इसको क्या करेंगे इसको मीटर पर सेंट क्लोमेटर बनाएंगे तो 1000 आप नीचे कर लेंगे भाई ठीक है जी और एक इसके लिए जोरो लग गया यह पॉइंट हटाया है है यहां से यह बाला आप दो जूरो से दो जिरो काट दो ठीक है जी और य पॉन में हैं सिकां जी 63 को निए आप इसको अंडूट को खोलेंगे तो कितना हो जाएगा जल्दी से कितना होगा यह तो हो गया किसका है जल्दी से बताइये इसका होगा इसको ना करकर के यह कितना किसका है आठ तू चो शट आठ आठ का पर इसको कर लेना भाई साव अपन में जिरू आ जाएगा आप काट लेना क्योंकि सो का क्या होगा दस दस हो जाएगा तो आप कर लेना भाई साव जल्दी से बताइए ठीक है तो देखे जल्दी से बाई कितना हो गया यह 14 हो गया मल्टिप्लाइए बाई आठ अपन में दस और चौद अठे अधर ठीक हो जाता है वई एक सो बार है अपन में दस और इसकी लिए क्या लगा देवन पॉइंट तो ग्यारे पंट दो आगया बाई साव आपको किलो मुटर पॉल सेटी ठीक है जी दोस्तों धान रगाए ठीक है आगया चली आगला क्वेशन देखिए अगला क्वेशन क भारी जल में हाइड्रोजन का कौन सा समस्थानिक उप्योग होता है भारी जल भारी जल जो होता है हाड वाटर हम कह सकते हैं हैवी वाटर हम कह सकते हैं आप कह सकते हैं हैवी वाटर हाड वाटर ठीक है जी और हैवी वाटर जो होगा उसक्या फार्मूला आप से पूछन ल क्या होगा hydrogen का कौन सा होता है दूसरा ज्यूटेरियम कौन सा होता है ज्यूटेरियम जो होता है यह किसका होता है भाई है अगला कॉशन देखिए अगला क्वेशन है sodium bicarbonate sodium sodium bicarbonate जल्दी से बताइए sodium bicarbonate का formula क्या होता है वह क्या होता है इसको हम खाना सोडा भी कह सकते है खाना सोडा क्या बोलेंगे खाना सोडा और यह होता है आपका धावन सोडा धावन सोडा ठीक है जी यह खाना सोडा है धावन सोडा है और इसको हम बोल सकते हैं sodium sodium कार्बोनेट यह sodium bicarbonate यह sodium कार्बोनेट ठीक है जी इसको बता जी मिल्क ओफ मैगनीशिया ठीक है यह पेट की अमले तक दूर करने का काम करता है दोस्तों आगे देखिए यह होता दोस्तों ठीक है यह होता है आपका जो हार्पर पलस्तर करते हैं ना प्योपी जिसको हम ब प्लास्टर फैरिस ब्लास्टर जो होता है चलिए आगा देखिए इस नॉम्बर 23 डी मेडी करना चलिये आपकी ब्राउनी गती क्या होती है क्या कहलाती है ब्राउनी कहलाती है ब्राउनी गती है दोस्तों चलिए अगला question देखिए, question number 24, कोशिका की आत्मत्या की थहली किसे कहते हैं, बड़ा आसान question है, लग रहा है न आपको, जल्दी से बता दीजिए, इससे एक नहीं, चार question हम के लिए रख चलेंगे, तो कोशिका की आत्मत्या की थहली किसे कहा जाता है, राइबोसॉम को, मैट्रो कॉ प्रोटीन की फेक्टरी कहते हैं दोस्तों, प्रोटीन की फेक्टरी कहते हैं इसको, मैट्रो कॉंट्रियक कहते हैं, कोशिका का पावर हाउस, कोशिका का रसोई घर, ठीक है जी, कोशिका का रसोई घर कहते हैं इसको, और दोस्तों केंद्रक को कहते हैं, केंद्रक को क्या कह होता है कोशिका का ध्यान रखेंगे बहुत ही इंपोर्टेंट रहे हैं चलिए अगला क्वेशन देखिए 25 त्वेश्चा का काला या गोरा रंग किस वर्नक पर निर्वर करता है ऐसा कौन सा वर्नक को बोलता है पिगमेंट का नाम बता दो वाई सब जिसकी वज़े से आपका का रंग काला है या गोरा है काला रही ऄंकर दो होते हैं कन्म बतादी यह सेबं पिगंन्ट होता है यह उन्यक्रादी सबनाट प्रिगमेंट होता है धान रखिए जब मेलालेन जादा मात्रम लेके लेगा तो बॉडी का कलर जो होता है दोस्तों वह हो जाता है काला धान से सुन लीजिए जब मेलालेन जादा मात्रम निकलेगा बॉडी का रंग काला हो जाएगा और काला जब होता है यह मेलालेन जब नि वर्द अबस्था में डियाख्तिवेट हो जाती है ज्ञादा मात्रा में निकलेगा तो आपके सरी पर मुहां से हो जाते हैं तो ध्यान रखें भाई और प्रोट अब लाज्म कुछ आई नहीं चलिए अगला कॉशन देखिए मूली सलजम सर्चों किस कुल के अंदर आते हैं मूली सलजम सर्चों किस कुल के अंदर आते हैं मालवेसी है या सोलनेसी है क्रूसिफेरी या फिर लुगमिनेसी है तो धान रखना सलजम और मूली सर्चों आते हैं क्रूसिफेरी में किस में आते हैं क्रूसिफेरी में धान आता है बेंगन आलू भिंडी यह सभी किसके अंदर आते हैं सोलनेशी के अंदर आते हैं चलिए अगला कोशन देखिए अगला कोशन है हल्दी अध्रक भूमिगत तने का हल्दी और अध्रक हल्दी और अध्रक हल्दी और अध्रक भूमिगत तने का कौन सा रूप होता है प् जल्दी से बताईए इन मैं से कोई नहीं कोई साइब दोस्तों जल्दी से के विट कर्मानुपाती को बोलते हैं कि यह नहीं वेर्फ ली परपॉर्शनल होता है कि मैशंटेता कि इन्वर्स परपॉर्शनल होता है जैसे मैं आप से नैंने लगता हूं कि तो आपका इwa को में से समझ already वोता है जोeffectलि प्रपॉर्शनल होता है और M1 आप सब्सक्राइब मास्क तो इसका मड़ा मास्क बढ़ा दो परन्तु मैं कहते ेक्ष ऐन्वर्स ली पर पोर्पोर्ष्न यह धारेक्ट्रीक स्लिए, इनवर्स ली जो होता है वह रेडियस के होता है इसका मतला हम आपकी radius जादा है तो फोर्स ड्या होगा आपका कम होगा यहां पर यह लगाए बिर्लेंग्ना रदालेंग्न इंवर्सली दोस्टों जिसका यह एक्सर पानी पहले होने का दृष्टी भ्रहम होता है जहां वास्ता में कुछ नहीं होता है इसे क्या का जाता है जल्दी जेगवार क्वेशन बढ़ लीजिये रेगिस्तान में आपको ऐसा भरह से लगते हैं यहां पर रेगिस्तान के अंदर कह रहा है अक्सर पानी पहलने का भरह होता है तो वास्ताम में कुछ नहीं होता है इसे क्या कहते हैं ुष अब मोलते हैं सिसको मुलते मिराज, क्या बोलते हैं मरीची का क्या मोलते है Miraj मिराज होता है दोस्तों यह मरीची क भ्रह्म पैदा करता है और यह डिपन्ड जो करता है न इन Special को बोलते हैं total internal reflection total internal internal reflection ठीक जी total internal reflection पर डिपन करता है दोस्तों ठीक है total internal reflection आप बोलेंगे वाइसें हिंदी वालो इसको बोलेंगे पूर्न आंत्रिक परावरतन पर कारे करता है दोस्तों फीलिए जी इसमें बहुत सारे एक्जमपल होते जैसे कि मिराज का बनना CCMI दरार का चमकना CCMI दरार जब आ जाती है तो का चमकना ये भी इसका एक्जम्पल होता है है ना तो ये सबी किसके होते हैं CC का चमकना, मिराज का बनना ठीक है या हीरे का चमकना हम ये कह सकते हैं तो ये सबी जो होते हैं ये किसके एक्जम्पल होते हैं दोस्तों ये होते हैं टी आई आर के टोटल इंटर रफ्लेक्शन के दानकना मिराज आपको भ्रम होता है एक्शुल में ऐसा कुछ नहीं होता चली अगला कोशन देखिए बड़ा संदार है वायू के संपर्ख में आने से कुछ समय बाद तो देखिए वायू के संपर्ख में आने से कुछ समय बाद चांदी के गहने काले पड़ जाते क्योंकि क्या होता है ऐसा तो चांदी वायू में मौझूद नाइट्रोजन के साथ अभी करिया करके सिल्वर नाइट्राइड बना लेती है उप्सन एक उप्सन सेकंड है चां सांसर ने स्कारी को कोकी संधी चांदी है माथे आपने देखा हुआ को समगदार होतें और कुछ समय बाद क्या हो जाते हैं या राकन को बना लेते हैं हुआ से लवर सल्फेयर को देखिए नमबर थार्टी टू कौन सा हार्मोन शरीर मारप्प सरक्रा को नियंतर करता है इसका मतलब हम कहसे ज्वाले चुछ साथ है एक पून या जच्छे बताईए थाटा इंसलेन हार्मोन्स होगा ठ्रीड होगा हो कि या हार्मोन को द्वाला से गया उक्तर जल्दी से बतादीं इसको इन्सुलिन हार्मोन होता है इसको बोलतें दोस्तों इन्सुलिन होर्मोन insulin hormon होता है दोस्तों, bending है, इसके खोजकरता है, बेतिग है, और diabetes, diabetes जो होती है, और मदुमे रोग जो हम कहते हैं, diabetes को इका आ जाता है insulin return सिमी के कारण होता है, जहां दक है, और insulin harmon dove sam noted, यह बाई से आपका निकलता है Agnase, कहाreno से तो計, अग्नासर जिसको मुं बोलते हैं पैन क्रियाज रेंकर ये शी लिए अगला कोशन देखिए अगला कोशन आप इस तरी में पहले काहा होती है जो इस तरी में फीमेल के अंदर जो fertilization होता है वो कहा होता है जल्दी से comment करके बताइए flap and tube के अंदर अंडा सेक अंदर घरवाज सेक अंदर यह उनिक अंदर जल्दी से बताइए जान रकना बाई सा 1st, 2nd, 3rd, 4th इसका अंसर जोगा flap and tube देखे फीमेल में दो flap and tube होती है जहां पर fertilization होता है इसका मतलब जो आपका क्या होता है जो sperm होगा वो किसके साथ fertilization करने का काम करेगा ओवम से फीमेल का ओवम जो होता है उसके निकलने का काम करेगा 28 दिन के अंदर menstruation cycle जब आती है तो उसके अंदर आपका क्या क्या होगा मेल में स्पर्म होगा यह million संख्या होते स्पर्म की और female कंदर क्या होगा बाइस साफ आपका औवम होगा क्या होगा ओवम बोल दो या ओवा बोल दो अंडानू ठीक है अला क्वेशन देखिए भाई जदी वीडियो अच्छी लग रही है चैनल को सब्सक्राइब करते हैं वीडियो को लाइक सेर करते हैं मेरे दोस्तों ठीक है आपका एक कारा में मोटिवेशन देता है चलिए अला क्वेशन देखिए विटामिन में पाया जाता है इसा कौन सा विटामिन होता है जल्दी से बताइए कोबाल्ट कोबाल्ट एलिमेंट पाया जाएगा ऐसा कौन सा तत्व होता है ठीक है किस विटामिन पाया जाएगा बज़ बताइए विटामिन B3 में विटामि के दूद में पाया जाता है गाय के दूद में क्या होता है सबसे बड़ा नाम है भाई साथ धान रखना साइनकोबलमिन जो होता है यह आपके विटामिन होता है जल्दी से बताइए किस में गोला जा सकता है इस तो फॉर सल्फिरिक एसड में है अच्छल प्लस अच्छल को अमल प्लस नाइट्रिक अम्ल कोटेश्यम क्लोराइड या मिल्क उफ मेगनिश्या इन इस में घोला जा सकता है तो बताइए वीटा इसे जहां अरुटा क्या वह थे हैं और शौन्हार जाक प्लस नाइट्रिक अब्लस नगे है नटिक अम्ल होता है आप पूचने लगे इसका रेश्यो वुझे ए रेश्यो जल्दी से कमंट करके होगा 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 है और सोने जो सोना होता ना दोस्तों इसकी आगहात वर्धिता जो होती है आगहात वर्धिता को बोलते हैं बाई-साब जो हम कहते हैं ज्यादा होगी और इससे ज़्यादा जो होती है रिए इसका मतलब इसके पतले बना जैसकते हैं कहते हैं एक ग्राम सोने में दो किलोमीटर लंभी वायर बना जैसकते हैं सब्सक्राइब करेंगे चलते हैं अगली आपकी बहुत जल्दी लेकर आएंगे जय भारत धन्यवाद सबस्क्राइब